आकाशवाणी भोपाल से प्रस्तुत है प्रादेशिक समाचार। नमस्कार, समाचारों के साथ मैं शरद बाघेला। पहले मुख्य समाचार। मध्य प्रदेश में ड्रग और नशे का कारोबार पनपने नहीं दिया जाएगा, मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने पुलिस अफसरों से अभियान चलाने को कहा। बिजली उपभोक्ताओं के लिए चुनिंदा शहरों में हेल्प डेस्क बनाए जाएंगे। प्रदेश में लोक सेवा केन्द्रों को बिजनेस माॅडल पर तैयार किया जाएगा। और भोपाल सहित प्रदेश के विभिन्न जिलों में हल्की बूंदाबांदी जारी, मौसम में आया बदलाव। अब समाचार विस्तार से। प्रदेश में लोक सेवा प्रबंधन विभाग में सिंगल सर्विस डिलीवरी पोर्टल प्राथमिकता के आधार पर तैयार की जाएगी। कल भोपाल में सहकारिता एवं लोक सेवा प्रबंधन मंत्री डॉक्टर अरविंद भदौरिया ने लोक सेवा प्रबंधन विभाग के कार्यों की समीक्षा करते हुए ये बात कही। उन्होंने कहा कि इस पोर्टल को तैयार करने के लिए एक वर्ष का लक्ष्य रखा गया है। लोक सेवा केन्द्रों पर आवेदनों की अधिकता व प्रदेश के क्षेत्रफल को दृष्टिगत रखते हुए लोक सेवा केन्द्र की संख्या बढ़ाने के लिए सुसंगत नीति बनाई जाएगी। लोक सेवा केन्द्र अब मुख्यमंत्री नागरिक सुविधा केन्द्र के रूप में जाने जाएंगे। डॉक्टर भदौरिया ने कहा कि लोक सेवा केन्द्रों को बिजनेस माॅडल पर तैयार किया जाएगा। उन्होंने सीएम हेल्पलाइन की कॉलर ट्यून में मुख्यमंत्री के संदेश के साथ ही आम जन को लाभान्वित करने के लिए योजनाओं के जानकारी परक संदेश प्रसारण की व्यवस्था करने के निर्देश दिए। बताया गया कि लोक सेवा केन्द्रों द्वारा समाधान, एक दिन की सेवाएं, आधार कार्ड बनाने और सुधार कार्य, राजस्व की सेवाएं, MP ऑनलाइन की सेवाएं, कॉमन सर्विस सेंटर की सेवाएं और आयुष्मान कार्ड बनाने की सेवाएं प्रदान की जा रही हैं। प्रदेश में 50 प्रतिशत से अधिक अनुसूचित जाति जनसंख्या वाले चयनित गांवों को समग्र रूप से विकसित करने के लिए प्रधानमंत्री आदर्श ग्राम योजना संचालित की जा रही है। इस योजना में प्रदेश के 1033 ग्राम चिन्हित किए गए हैं। ये योजना अनुसूचित जाति कल्याण विभाग द्वारा चलाई जा रही है। चयनित गांवों में से 918 गांवों का विकास योजना प्लान तैयार कर लिया गया है। आधिकारिक जानकारी के अनुसार योजना में विशेष रूप से 10 कार्य क्षेत्र जिनमें पेयजल, स्वच्छता, शिक्षा, स्वास्थ्य, पोषण, सामाजिक सुरक्षा, ग्रामीण सड़कें, आवास, स्वच्छ ईंधन से साधन, आजीविका और कौशल विकास प्रमुख रूप से शामिल किए गए हैं। योजना में जिन जिलों में गांवों का चयन किया गया है, उन्हें अभी तक 32 करोड़ रुपए से अधिक की राशि जारी की जा चुकी है। योजना में प्रथम चरण की अवधि दो वर्ष रखी गई है। प्रधानमंत्री NARENDRAMODI ने दोहराया है कि केंद्र सरकार गरीबों के हित में देश के प्रत्येक नागरिक के सशक्तिकरण के प्रयास कर रही है। महिलाओं के सशक्तिकरण को महाकवि सुब्रमण्यम भारती का महत्वपूर्ण विचार बताते हुए प्रधानमंत्री ने कहा कि अब महिलाएं भी सशस्त्र सेनाओं में कमीशन्ड अधिकारी के तौर पर शामिल हो रही हैं। प्रधानमंत्री ने आज शाम वीडियो कॉन्फ्रेंस के जरिए चेन्नई में वानविल संस्कृति केंद्रों का द्वारा आयोजित अंतर्राष्ट्रीय भारतीय महोत्सव को संबोधित करते हुए कहा कि पंद्रह करोड़ महिलाओं को मुद्रा ऋण दिया गया है और वे आर्थिक रूप से संबल बन रही हैं। उन्होंने कहा कि भारतीय राष्ट्रवाद और तमिल भाषा अभियान को अलग अलग रखते हैं। किसान कल्याण तथा कृषि विकास मंत्री कमल पटेल ने कहा कि नवीन विधेयकों ने किसानों को इतनी स्वतंत्रता प्रदान की है कि वे स्वयं अपनी उपज का मूल्य तय करेंगे। किसान न्यूनतम समर्थन मूल्य एमएसपी पर नहीं, बल्कि अधिकतम खुदरा मूल्य एमआरपी पर अपने उत्पादों का विक्रय कर सकेंगे। कल भोपाल में उन्होंने कहा कि किसान स्वयं तय करेंगे कि उन्हें अपनी उपज को कब, कहां और किस तरह विक्रय करना है। किसान अपनी मर्जी के मालिक रहेंगे। किसान फसलों को अपने घर, खलिहान या अपने खेत से भी बेच सकते हैं। उन्होंने कहा कि अब किसान कृषि से संबद्ध उद्योग धंधे स्थापित कर सकेंगे। ऊर्जा मंत्री प्रद्युमन सिंह तोमर ने कहा कि प्रदेश में बिजली उपभोक्ताओं को आवश्यक सुविधाएँ उपलब्ध कराने के लिए शहरों में कुछ केंद्रों और जोन पर हेल्पडेस्क बनाए जाएँ, जहाँ एक व्यक्ति उपभोक्ताओं को आवश्यक जानकारी दे सकेंगे। केंद्रों में बुजुर्ग उपभोक्ताओं की मदद की जाएगी। कल इंदौर में ऊर्जा मंत्री ने कहा कि विद्युत कंपनी के पोर्टल पर और वेबसाइट पर हिंदी में जानकारी हो, जिससे उपभोक्ता लाभ ले सके। उन्होंने कहा कि बिजली चोरी रोकी जाए, जहाँ रात में बिजली चोरी हो रही है वहाँ की वीडियो रिकॉर्डिंग कराई जाए। उन्होंने कहा कि सौ रुपए में सौ यूनिट बिजली का उपभोग करने वाले पात्र उपभोक्ताओं से शत प्रतिशत वसूली होनी चाहिए। बड़े बकायेदारों से सख्ती से वसूली किए जाने के निर्देश दिए। अब समाचार में वक्त है एक ब्रेक का।
कोविड 19 से बचाव और सुरक्षित रहने के तीन उपाय। मास्क लगाएँ, दो गज दूरी है जरूरी, सुरक्षित दूरी रखें, हाथ और मुँह साफ रखें।
ब्रेक के बाद समाचारों में एक बार फिर आपका स्वागत है। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने कहा कि मध्यप्रदेश में ड्रग और नशे का कारोबार पनपने नहीं दिया जाएगा। इंदौर में कल मुख्यमंत्री ने ड्रग के शिकार बन चुके लोगों के लिए नशा मुक्ति केंद्र का ई लोकार्पण किया। उन्होंने चलित नशा मुक्ति केंद्र का लोकार्पण भी किया। इस दौरान संभागायुक्त डॉक्टर पवन शर्मा ने बताया कि इंदौर में ड्रग ट्रीटमेंट सेंटर शुरू किया गया है। इस कार्यक्रम को राष्ट्रीय केंद्र एम्स और क्षेत्रीय केंद्र केईएम मुंबई के द्वारा क्रियान्वित किया जाएगा। उन्होंने बताया कि शहर में नशा मुक्ति के संबंध में जागरूकता फैलाने और नशे से ग्रस्त व्यक्तियों को आवश्यकतानुसार नशा मुक्ति सेवा उपलब्ध कराने के लिए मोबाइल यूनिट शुरू की जा रही है। लोकार्पण कार्यक्रम के पहले मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने भोपाल में वरिष्ठ अधिकारियों के साथ बैठक करते हुए प्रदेश में ड्रग माफिया के खिलाफ सख्त कार्रवाई करने के निर्देश दिए। उन्होंने कहा कि इसके लिए विशेष अभियान चलाकर उनकी जड़ों पर प्रहार किया जाना चाहिए। आधिकारिक जानकारी के अनुसार केंद्र सरकार के नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो द्वारा प्रदेश के पंद्रह जिलों की सूची भिजवाई गई है, जहाँ नशीली वस्तुओं का कारोबार अधिक पाया गया है। नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो द्वारा आगामी पंद्रह दिसंबर से बाईस दिसंबर तक नशा विरोधी दिवस चलाना प्रस्तावित है।
प्रधानमंत्री NARENDRAMODI ने फिट INDIA मिशन कार्यक्रम की शुरुआत की है। इसका उद्देश्य है कि लोग फिट यानी स्वस्थ रहेंगे तो वे देश के विकास में बेहतर भूमिका अदा कर सकेंगे। स्मार्ट सिटी के रूप में चयनित सागर में इसके तहत कई आयोजन किए जा रहे हैं। स्मार्ट सिटी लिमिटेड सागर के सीईओ राहुल सिंह के अनुसार फिट INDIA के तहत लोगों को साइकिलिंग के प्रति जागरूक किया जा रहा है। एक फिट INDIA साइक्लोथॉन सात दिसंबर से शुरू किया गया है।
प्रधानमंत्री NARENDRAMODI ने एक फिट INDIA मिशन कार्यक्रम की शुरुआत की है। इसका मूल उद्देश्य है कि लोग फिट यानी स्वस्थ रहेंगे तो वह देश की तरक्की में अपनी बेहतर भूमिका निभा सकेंगे। स्मार्ट सिटी के रूप में चयनित सागर में भी इसके लिए अनेक तरह के कार्यक्रम आयोजित किए जा रहे हैं। सीईओ राहुल सिंह का कहना है कि सागर में साइकिल के महत्व बढ़ाने के लिए साइकिलिंग को लेकर कई तरह के प्रोग्राम बनाए गए हैं। इससे लोगों को जोड़ा जा रहा है। राहुल सिंह का मानना है कि लोग साइकिलिंग को को बढ़ावा देंगे तो निसंदेह उनकी इम्यूनिटी भी बढ़ेगी और स्वस्थ रहेंगे। वहीं वो लोग देश की तरक्की में एक बेहतर अपना योगदान दे सकेंगे। 7 दिसंबर से 31 दिसंबर तक एक फिट INDIA साइक्लोथॉन का आयोजन भी किया जा रहा है। इसके तहत स्कूल, कॉलेज और अन्य समूहों को, संगठनों को इससे जोड़ा जा रहा है ताकि वे साइकिल का महत्व समझ सकें और आगे बढ़ सकें। फिट INDIA साइक्लोथॉन के तहत हिस्सा लेने वाले लोग अपनी भागीदारी के फोटो आदि वेबसाइट पर अपलोड कर सकते हैं। प्रादेशिक समाचार के लिए सागर से विनोद आर्य।
प्रदेश में कोरोना संक्रमितों की कुल संख्या दो लाख इक्कीस हजार से ज्यादा हो गई है। वहीं अब तक दो लाख चार हजार से ज्यादा मरीज स्वस्थ हो चुके हैं। भोपाल में कोरोना के दो सौ इक्यासी नए मरीज मिले हैं। इन मरीजों को मिलाकर अब तक भोपाल में कुल संख्या चौंतीस हजार एक सौ अंठानवे तक पहुँच गई है। वहीं इंदौर में चार सौ बारह, ग्वालियर में उनचास, जबलपुर में बावन, सागर में पच्चीस नए संक्रमित मरीज मिले हैं। प्रदेश में मौसम का हल्का बदलाव महसूस किया जा रहा है। राजधानी भोपाल में सुबह से बादल छाए हैं और देर रात तक बारिश हो रही है। आज सुबह से हल्की बूंदाबांदी जारी है। मौसम विभाग के मुताबिक पश्चिमी विक्षोभ के असर के कारण राज्य के अधिकांश हिस्सों में बादल छाए रहने और हल्की बारिश होने के आसार बने रहेंगे। अब आसमान खुलने के बाद हवाएँ चलने पर प्रदेश में तेज सर्दी पड़ने की संभावना बन रही है। मौसम केंद्र के अनुसार पिछले 24 घंटों में प्रदेश में सबसे कम न्यूनतम तापमान 10 डिग्री सेल्सियस रीवा और उमरिया में दर्ज किया गया। अगले 24 घंटों के दौरान उज्जैन, शाजापुर, आगरमालवा जिले में बारिश की संभावना जताई गई है। जबलपुर जिले में भी पश्चिमी विक्षोभ एक बार फिर सक्रिय होने से मौसम में बदलाव महसूस किया गया है।
अब कुछ समाचार संक्षेप में। राजधानी भोपाल के गोहर महल में आज से स्पेशल हैंडलूम एम्सपो 2020 शुरू हो रहा है। 25 दिसंबर तक चलने वाले इस एक्सपो में देश के 10 राज्यों के बुनकरों द्वारा तैयार की गई हैंडलूम के उत्पाद खरीदी के लिए उपलब्ध रहेंगे। मध्यप्रदेश भूसंपदा विनियामक प्राधिकरण रेरा में आज नेशनल लोक अदालत का आयोजन किया जा रहा है। इसमें 155 प्रकरणों में सहमति बनी है। और अंत में मुख्य समाचार एक बार फिर। मध्यप्रदेश में ड्रग और नशे का कारोबार पनपने नहीं दिया जाएगा। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने पुलिस अफसरों से अभियान चलाने को कहा। बिजली उपभोक्ताओं के लिए चुनिंदा शहरों में हेल्प डेस्क बनाए जाएंगे। प्रदेश में लोक सेवा केन्द्रों को बिजनेस माॅडल के रूप में तैयार किया जाएगा। और भोपाल सहित प्रदेश के विभिन्न जिलों में हल्की बूंदाबांदी जारी, मौसम में आया बदलाव। इस बुलेटिन के अंत में एक अपील, हमेशा ध्यान रखें, मास्क और दो गज की दूरी, हाथ धोना भी है जरूरी। नमस्कार।